चैटा कोस्टन जो लिखाना है CTemit इसके पूरतर आप सब लोग यहां से इसको नोट कर लेंगे ये पूरा पूरा इसका वत्तर यहांपर आपको दिया गया है प्यारे विद्यार्तियो श्वागत आप अर्दवार्शिक परिक्चा Uh X intersect summer summer book पूरे question paper को और इसके पूरे solution को तो देखेगा पैर विद्यारतियों यह रहा आपके paper का पूरा solution जी यहां से में आप सभी को आपके paper के सभी question और उन सभी question के answer बताने वाला हूं एक भी question यहां से आपका नहीं चूटेगा अगर आपने इस वीडियो को पूरा last time देख लिया है और आप सबको इसका solution किस प्रकार से पूरा complete कर लेना चाहिए देखेगा पैर विद्यारतियों हमारे द्वारा आप सभी के लिए state A, state B और state C का solution अप्लोड किया जा चुका है और अभी हम यहां पर कक्चा 10 वी सामजी विज्यान के state D का पूरा solution देख रहे हैं तो इसलि के लिए अर्दवारसिक परिक्चा 2023-24 कक्चा 10 वी का समजी विज्यान का पूरा question paper आपका case आया है और आप सबको इसका solution के प्रकार से पूरा complete कर लेना चाहिए देखेगा पैर विद्यारतियों यहां से में आप सभी को पूरा का question paper बताऊंगा एक भी question यहां से आपका miss न देखेगा जिसमें की प्रस नमर एक लिखा सही विकल्प चुनका लिए आप सही विकल्प किस प्रकार से आपको चुनका लिखना पहला question किस राजी ने सेयुक्त बन बरबन का पहला प्रस्ताव पास किया तो देखेगा इसका उतरा जाएगा ओडिसा दूसरा question प्रांस में किस किस चवी सिको डाक टिक्टो पर रंके थे तो इसका उतरा जाएगा मरियोन तीसरा question निमली कित में से किस देश में यूरोपी संका मुक्या ले तो इसका उतर वेलजियम लिख लेना है चोता question माना विकास में बारत में किस राजी के स्थिती बेता रहे तो देखेगा इ किस में इस्तान तरीक रसी को निमली कित में से किस नाम से जाना जाता है तो देखेगा इसको धईया के नाम से जाना जाता है उसके बाद में चटा कोशन पढ़ते हैं किस इस्तान पर मात्मा गांदी द्वारा आवजित नमक मार्च से समाप्त हुआ तो देखेगा इसको उ कोश्चन आप से पीपर में पूचे जा रहे हैं आप सब लोग यहां से सको देख लें दूसरे नमर का कोश्चन अपने समय की सबसे बड़ी करतिम जीलो में से एग देखेगा बोज़ताल ग्यारवी सताबदी में बनाई गई तो यहां से आपको यह लिख लेना है अगला कोश्चन स्री लंका में 33% लोग तमिल वासा बोलते हैं तो देखेगा यहां पर आपको 33 नहीं 20% लिखना होगा चोता कोश्चन नगर निगम के प्रम क्वस्तों का उत्पादण नहीं करते हैं तो देखेगा यहां पर आपको तरतियक चेतरवे से लिख लेना है और इसके बाद में अगले कोश्चन को देखते हैं क्या लिखा है देखेगा सई जोड़ी बना का लिखना है यहां से आप सब लोग इसको देख लेंगे तो लंगा में ग्रेय उत्त का अंत 2009 में हुआ नाबाट के स्तापना 1982 में हुई तो यहां तक के questions आप लोग देख लें और अच्छी प्रकार सेंस को समझ भी लेंगे अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं आगले और द्योगी की करण के बाद ब्रीटेन के गारण ब्रीटेन के कपास का उत्पादन गटने लगा ये भी सत्ती होगा चोथा question समयदान द्वारा 22 बासाव को साथ भी अनुसुची में रखा गया बिल्कुल असत्ती होगा उसके बाद में पांचा question एक बवराश्टी कंपनी व वाली एक सामानी सरकार को क्या कहते हैं तो देखेगा इसको कहते हैं केंदर सरकार उसके बाद में दूसरा question पोकरण जहां भारत ने परमान परिक्चन किये किस राज में है तो देखेगा राजस्तान में है अगला question नए यूग का पहला प्रतिक की सुद्योग को माना जाता है और इसके बाद में अगला question स्वराज पर्टी का गटन किस ने किया तो देखेगा इसका उत्तर आजाएगा किस ने किया ता चितरंजन दास ने उसके बाद में अगला question पढ़ते हैं पांचो नमर का जिसमें किलिका है बांगडा नांगल परियोजना किस नदी पर है तो उन सभी question के answer को देखते हैं तो देखेगा चटा question जो लिकाना इसमें शतत पोस्टनी विकास क्या है तो चलेगा आगे बढ़ते हैं और इसकी answer को देखते हैं ताकि आप सब लोग इन questions को अच्ची प्रकार से याद कर सकें तो देखेगा यह जो question लिकाना उसका उतर आप और अच्ची प्रकार से आप सब लोग इसको नोड़ भी कर लें उसके बाद में अगला question बांगर क्या है देखेगा चटा question तो देखेगा बांगर किसे कहते हैं आपको बताना यह तो देखेगा इसका उतर आ जाएगा मेदानों की पुरानी जालोड को बांगर कहते हैं यह इसका उतर होगा अब इसके बाद में अगला question देखते हैं क्या लिखा है यहां से आप सब लोग एक-एक question को समझते चलें देखेगा नवा question जेव और आजेव संसादन क्या होते हैं कुछ उधारण दीजिए नवा question तो देखेगा आफ इसको देखते हैं जेव और आजेव संसादन कौन-कौन से होते हैं, यहां सा आप सब लोग दिख लें, जेव संसादन ये लिखे गए हैं, आप सब लोग इनको देख लें और पुरा का पुरा इनको समझ भी लेंगे, तो यह आप सभी के लिए बता दिये मैंने यहां से आपको, अब अगला कोश्चन दस्वा, बारती करसी की दो समस्चाय लिखिए, तो देखेगा बारती करसी की दो समस्चाय कौन-कौन सी है, इनको आप सभी लोग यहां से सकनोड कर लेंगे, बारती करसी की पहली समस्चाय, बारती करसी मांशुम पर आदारी थे, बारती करसी तकनी की रूप से पिछड़ी अवस् है तो आप सब लोग यहां से इन अंतरों को देख लें और अच्छी प्रकार से इसको याद कर लेंगे यह इसका उत्तर लिखा है कि प्रतम विशुद्ध में से योगी मित्राष्ट कौन-कौन से थे यह आपको बताना है बारवा कोशन तो देखेंगा इसका उत्तर क्या होग यहां से आप सब लोग इसको देख लेंगे यह इसका उत्तर लिखा है कि प्रतम विशुद्ध में से अयोगी मित्राष्ट कौन-कौन से थे पूरा का पूरा कोशन और इसके उत्तर को आप लोग यहां से देख लेंगे और याद कर लेंग अच्य परकार से उसके पढ़ते हैं क्या लिगा है अपरिका में 1980 के दसक में कौन सी बीमारी तेजी से फेली तो देखेगा रिंडर पेश्ट नाम की बीमारी तेजी से फेली थी यहां से आप सब लोग इसको नोट कर लें और उसके बाद में अगला कोस्चन गुमास्ता कौन थे चवदवा कोस्चन यहां पर विद्यार तो आपको यह लेवल का बताना कि लेवल से क्या ताथ पर है तो यह इसका उत्तर दियागा है पूरा का पूरा इसको आप लोग अच्छी प्रकार से देख लेंगे और इसको याद कर लेंगे पूरा अब इसके बाद में अगला कोश्चन पढ़ते हैं देखेगा वेस्वी करने से क्या ताथ पर है सत्रवा कोश्चन तो यहां से आप सब लोग इसको देख लेंगे वेस्वी करने से क्या ताथ पर है पूरा का पूरा सॉल्यूशन प्यार विद्यार तो यहां से में आप सभी को दे दिया है आप सभी ने इसको अच्छी प्रक प्रकार से इसको याद भी कर लेंगे तो देखेगा वन विनास के लिए कारण कुन-कुन से है यहां से आप सबको इनको देख लेना है तो चलिएगा आपको मैं बताता हूँ कि यह आपका जो question पूचा गया ना बाहत में वनो के विनास के लिए कारण तो चलिएगा आगे चुका है आप सभी लोग यहां से इसको पूरा देख लें और इसको समझ भी लेंगे पूरा का पूरा एटो जट कोशन पर विद्यार्थ मैंने यहां से आपको बता दिया आप सभी लोग इसको अच्छी प्रकार से याद कर लें यहां तक का आप इसके बाद में देखेग अगले को देखते हैं ताकि आप सभी पूरा का पूरा को पूरा को पूरा को अच्छी प्रकार से समझ में आ सके है तो देखेगा आगे आपका किस्वा कोशन पूचा गया जिसमें की लिखा है गांदी जी ने आसे युग अंदलन वापस लेने का फैसला क्यों किया तो चल तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं समझते हैं कि गांदी जी ने असे युग अंदलन को वापस लेना का फैसला क्यों किया था या पिर आप लोग इसके अत्वा वाले को देख सकते हो बारत में राष्टवाद की भावना पन अपने के किनी तीन कारणों को आपको बताना है तो चलिए अब इसके उत्तर को देखते हैं कि इसमें से कौन सा कोस्टन हम कम्प्लीट करें ताकि आप सब लोग इसको अच्छे से परिक्चाओं में लिखकर आ सके हैं यहां से आप सभी लोगों को इन कोस्टन के अंसर बता जाएंगे तो आप सब लोग इसी लिए आप बताने हैं यह विसस्ता रिक गई आप सब लोग इहांसे इसको देख लें और अच्छी प्रकार से याद्वर्य और आपrocky इसको इस को दसी सबिकित में परहलों को यह ईएमसंग तो favour कर सकते हो तो देखते हैं लिखकर जैंनी भुर्षा पारा